Hello friends, welcome to my channel IGNOU assignment. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपको कौन सी मिस्टेक्स नहीं करनी है अपने Exam Form भरते हुए। सो, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कि अपना Exam Form भरते हैं और कुछ गलतियाँ जो है कर देते हैं जिसके लिए उन्हें जो है काफ़ी नुकसान होता है। सो, उस चीज़ को आपको Exam Form में नहीं करना है। क्या कौन सी ऐसी गलतियाँ हैं जो स्टूडेंट हर बार ही करते हैं, हर साल ही करते हैं, तो उसी के बारे में हम आज की इस वीडियो में बात करेंगे। मेक श्योर वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। सो फ्रेंड्स, सबसे पहली और सबसे जो आपकी कॉमन मिस्टेक है जो स्टूडेंट्स करते हैं वो है उनका एग्जाम सेंटर। जब भी आप अपना एग्जाम सेंटर चुने, मेक श्योर आप उस एग्ज़ाम सेंटर के लोकेशन वगैरह पहले ही चेक कर लें कि एग्ज़ाम सेंटर आपका कहाँ है, आप किस तरह से वहाँ पे ट्रैवल कर सकते हैं, ठीक है। बिकॉज बाद में एक बार ही आपने अपना Exam Form भर दिया, सबमिट कर दिया सक्सेसफुली, आपने फ़ी पे कर दिया, आपका कंट्रोल नंबर जनरेट हो गया, उसके बाद जो है आप अपना एग्ज़ाम सेंटर चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। स्टूडेंट सबसे ज़्यादा मिस्टेक करते हैं, Exam Form पहले भर देते हैं, एक एग्ज़ाम सेंटर चूज़ कर लेते हैं, उसके बाद एक जब आपके एग्ज़ाम आने वाले होते हैं तब कहते हैं कि हमें एग्ज़ाम सेंटर अब चेंज करना है, हम क्या करें, हम रीजनल सेंटर जाएँ, हम किससे बात करें। कुछ नहीं होगा, आपका जो है एग्ज़ाम सेंटर बाद में चेंज नहीं हो सकता। तो मेक श्योर इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। सेकेंड मिस्टेक आप अपने कोर्स सिलेक्शन में कर देते हैं। मान लीजिए आपको पाँच कोर्स के एग्ज़ाम देने थे लेकिन आपने सिर्फ चार ही भरे, अब आप थोड़े दिन बाद कहते हैं कि मैं दो के और देना चाहता हूँ, तो ऐसा कुछ मत कीजिएगा, दो Exam Form मत भरिएगा, दो बार आपका कंट्रोल नंबर जो है जनरेट हो जाता है। सो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा कि आपको दो Exam Form नहीं भरने। Exam Form भरने के लिए आपको काफ़ी टाइम दिया जाता है, सो मेक श्योर आप अपना पहले दिमाग में सोच लीजिए, अच्छे से कंफर्म कर लीजिए कि क्या आपको कितने एग्ज़ाम देने हैं, कितने सब्जेक्ट के देने हैं, क्या आपका एग्ज़ाम सेंटर होगा। ये सब चूज़ करने के बाद, ये सब अच्छे से सोचने के बाद ही अपना Exam Form भरिएगा। थर्ड चीज़ होती है, स्टूडेंट जब अपना Exam Form भर देते हैं फिर वो कहते हैं हमें एग्ज़ाम नहीं देने, तो क्या हमें फ़ी रिफंड की जाएंगी? कोई है कि हम Exam Form अपना कैंसिल कर सके या हमारी फ़ी रिफंड हो सके? उस चीज़ के लिए तो आपके Exam Form के अंदर ही लिखा होता है गाइडेंस के अंदर। सो अगर आपने एक बार ही अपना Exam Form जो है फिल करके भर दिया है, आपको किसी भी तरह से इग्नू आपकी फ़ी रिफंड नहीं करेगा, ठीक है। आप चाहे एग्ज़ाम दे, आप चाहे एग्ज़ाम ना दे, ये मैटर नहीं करता। अगर आपने इग्नू में Exam Form भर दिया है, आपने फ़ी पे कर दिया है, आपको दोबारा उस फ़ी का कोई रिफंड नहीं मिलने वाला है। वो डिपेंड आप पे करता है कि आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं या आप एग्ज़ाम नहीं देना चाहते, ठीक है। और अगर आप मान लीजिए एग्ज़ाम अभी नहीं देते हैं तो आप जब भी नेक्स्ट सेशन में अपने एग्ज़ाम देंगे, आपको Exam Form और एग्ज़ाम फ़ी दोबारा से जो है पे करनी होगी। सो इस चीज़ का भी आप जो है ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो अगर आप एग्ज़ाम अभी नहीं देना चाहते तो आप Exam Form मत भरिए। अगर आप पार्शियल यानी कुछ सब्जेक्ट के एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो उन्हीं के ही एग्ज़ाम सेलेक्ट कीजिए Exam Form भरते हुए जिनका आप पेपर देना चाहते हैं, ठीक है। क्योंकि आपके एक बार फ़ी जो है पे हो गई, वो रिफंड नहीं की जाएंगी इग्नू की तरफ से।
और एक मिस्टेक और स्टूडेंट्स करते हैं, जब भी अपना Exam Form भरते हैं, फ़ी पे करते हैं, तो आई थिंक आपके पास एक रेफरेंस या कंट्रोल नंबर आपको जनरेट होता है, तो उस चीज़ को आप ज़रूर जो है संभाल के रखिएगा, आगे चल के वो आपका काम आता है। अगर मान लीजिए कोई इश्यू होता है आपके Exam Form के अंदर तो वो जो है आपको ज़रूर संभाल के रखना है। जब भी आप अपना Exam Form भरेंगे, फीस पेमेंट करेंगे, उसके बाद आपको एक नंबर जो है दिया जाएगा। सो उस चीज़ को आप जो है ज़रूर से अपना संभाल के रखिएगा। एंड साथ ही जो भी आपने पेमेंट करी होगी उसकी जो है रिसिप्ट वगैरह जो भी जनरेट हुई होगी उस चीज़ को भी आप जो है ज़रूर से संभाल के रखिएगा, आगे चल के आपके काम आ सकते हैं अगर कोई इशू होता है। वैसे ऐसा कोई इशू होता नहीं है। एक बार आपका Exam Form अगर सक्सेसफुली सबमिट हो गया उसके बाद आपको सेवेंटी टू आवर्स का वेट करना होता है हॉलीडेज़ को हटा के। अब स्टूडेंट क्या करते हैं, अभी Exam Form भरा उसी के एक मिनट बाद अपने Exam Form का स्टेटस जो है चेक करने चले जाते हैं, जहाँ पे कि आपका स्टेटस शो नहीं होता है। तो ये भी गलती स्टूडेंट करते हैं कि उनको लगता है कि एक सेकंड बाद ही आपका स्टेटस शो हो जाएगा, ऐसा नहीं है। एटलीस्ट आपको सेवेंटी टू आवर्स तक का वेट करना होगा। इवन जब भी आप अपना Exam Form स्टेटस चेक करते हैं उसके ऊपर लिखा भी होता है आपको सेवेंटी टू आवर्स तक का वेट करना होगा। तो बट ये चीज़ स्टूडेंट करते नहीं है, आज Exam Form भरेंगे आज अपना स्टेटस चेक करेंगे, ऐसा मत कीजिएगा। Exam Form जब भी आपका सक्सेसफुली सबमिट हो गया है तो थोड़ा वेट कीजिएगा, उसके बाद ही अपना Exam Form का जो है स्टेटस को चेक कीजिएगा, ठीक है। तो आई होप आप सभी को कुछ चीज़ें समझ में आ गई होंगी क्या क्या आपको गलतियाँ नहीं करनी है। सबसे पहले तो अपना एग्जाम सेंटर ही चूज़ कीजिएगा, कौन से कोर्सेज का आपको एग्जाम देने हैं, दो Exam Form मत भरिएगा, ठीक है। आपकी फ़ी जो है किसी भी तरह से रिफंड नहीं होंगी, चाहे आप एग्जाम दें चाहे आप एग्जाम ना दें। अगर आप नेक्स्ट टाइम एग्जाम देंगे तब भी आपको जो है एग्जाम फीस पे करनी होगी। अगर आपने एग्जाम को स्किप कर दिया अपने कंट्रोल नंबर को संभाल के रखिएगा, अपने Exam Form का स्टेटस जो है सेवेंटी टू आवर्स के बाद ही चेक कीजिएगा।